नमस्कार दोस्तों, Defence Show में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, भारत और चीन के युद्ध की तारीख एकदम तय हो चुकी है। एक बड़ा महायुद्ध कब होने वाला है और एक बड़ी रिपोर्ट सामने निकल कर आ रही है इसी बात पे, और इसमें क्या कुछ लिखा हुआ है और ये रिपोर्ट आखिर बनाई किसने है, कौन कह रहा है कि ये युद्ध होने वाला है, ये सारी बातें आपको समझा रहा हूं। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाएगी तो अंत तक बने रहो, सारी बात आपको समझ में आ जाएगी। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लो, क्योंकि मैं ऐसी ही खबरें आपको रोचक रूप में आसान भाषा में समझाता रहता हूं, तो सब्सक्राइब जरूर से कर लो ना। दोस्तों, मैंने कल ही वीडियो बनाई थी कि किस तरह से भारत ने दस हजार एडिशनल जवान यहां पर तैनात कर दिए हैं LAC पर। अपना जो नया अठारह कोर बनाया है जो उत्तराखंड और हिमाचल वगैरह में हमारी LAC को कंट्रोल करेगा, और इससे मैंने आपको बताया था कि इसका असर आपको आने वाले पांच से दस सालों में देखने को मिलेगा। तो उस वीडियो में एक किसी सज्जन का comment आया था, वो कह रहे थे कि भारत को दस हजार नहीं पचास हजार जवान LAC पर तैनात करने चाहिए। तो उनको शायद कुछ कंफ्यूजन हो गई थी। मैंने दस हजार एडिशनल जवान बोला है, LAC पर जो टोटल जवानों की संख्या है वो ऑलरेडी पचास हजार से ऊपर है और एडिशनल जवान दस हजार और तैनात किए जा रहे हैं ये जो नई कोर बनाई है इसके अंदर। तो उसके बाद एक रिपोर्ट भी सामने निकल कर आ रही है जिसमें ये कह रहे हैं कि भारत और चीन का एक युद्ध होने वाला है। अब ये कोई ऐसा नहीं कह रहे कि कोई छोटा मोटा युद्ध होगा, ये कोई झड़प होगी या जैसे हमारा डोकलाम या फिर गलवान में हुआ था वैसा कुछ होगा। एक पूरा फुल फ्लेज्ड युद्ध की ये बात कर रहे हैं। जी हाँ, ये क्या बात कर रहे हैं और क्यों कर रहे हैं, इससे पहले ये जानना जरूरी है ये कह कौन रहा है, ये आखिर है कौन, क्योंकि दुनिया इतनी बड़ी है, कोई भी कुछ भी कह सकता, आप क्यों उनकी बात मानोगे। तो ये बात जिसने कही है, जो ये आर्टिकल पब्लिश हुआ है, ये एक थिंक टैंक है दुनिया का, बहुत बड़ा थिंक टैंक है। वैसे तो ये यूके बेस्ड है, लेकिन पूरी दुनिया में ही ये अपनी रिपोर्ट्स पब्लिश करते हैं, अपने आर्टिकल्स पब्लिश करते हैं। और ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ सुर्खियां बटोरने के लिए इस तरह के रिपोर्ट निकालते हैं। इनकी जो भी रिपोर्ट्स होती हैं वो काफी डिटेल्ड होती है और काफी सारा एनालिसिस होता है, डेटा होता है। ये लोग एक गहरी स्टडी करते हैं तब जाकर अपनी रिपोर्ट को, आर्टिकल को पब्लिश करते हैं। और बहुत हद तक ये जो भी बताते हैं, जो भी पब्लिश करते हैं दुनिया के बारे में, वो काफी सटीक होता है। तो ये क्या कह रहे हैं कि एक युद्ध हो सकता है जो मौजूदा हालात है उनके हिसाब से। हाँ, अब कल को भारत सरकार कुछ बहुत ही अलग कर दे या चीन का रुख बदल जाए तो थोड़ी अलग बात हो जाएगी, लेकिन अभी के हिसाब से, अभी की परिस्थितियों में ये कह रहे हैं कि दो हज़ार पच्चीस से तीस के बीच में जो ये पांच साल हैं, इनके बीच में कभी भी ये युद्ध हो सकता है और एक बड़ा युद्ध होगा। और ये युद्ध हमारा जो है लद्दाख वाले एरिया में, अक्साई चीन वाला जो एरिया है ईस्टर्न लद्दाख का, वहां पर ये लोग बता रहे हैं। तो ईस्टर्न लद्दाख वाला जो एरिया है, यहां से क्या है, यहां पर चीन की एनर्जी की जो भी मशीनरी है ज्यादातर इसी कासगढ़ वाले रीजन से होकर जाती है। आपको याद होगा उन्नीस के युद्ध में हमने कुछ हिस्सा खो दिया था, चीन ने कब्जा लिया था, तो यहां पर से इनकी जो मैक्सिमम एनर्जी नीड्स है ये फुलफिल होती है। और यहीं से आपको देखने को मिलेगा कि सीपैक कॉरिडोर जो इन्होंने बनाया है वो भी यहीं से होके गुजरता है। तो ये क्या प्लान कर रहे हैं कि ये जो सीपैक कॉरिडोर बनाया है इसी में एक पाइपलाइन बनाने की तैयारी कर रहे हैं जो कि ईरान वगैरह से इनके लिए कच्चा तेल वगैरह सप्लाई करेगी। और जो ये रीजन है इनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है ये इस रीजन से। तो चाइना इसको बहुत ही इंपॉर्टेंट रीजन के रूप में देखता है कि ये हमारी एनर्जी नीड्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट जगह है और अगर कोई भी देश हम पर हमला करता है यहां से तो फिर एक तरह से चाइना की कमर तोड़ने वाला काम हो जाएगा। हम यहां से आराम से इनकी कमर तोड़ सकते हैं। जी हां, क्योंकि जो नीचे हमारा मलाका स्ट्रेट है, ये वाला जो रीजन है, यहां से हम चाइना को ब्लॉक करने की प्लानिंग करते हैं। यहां से हम कहते हैं कि हम चाइना का ट्रेड ब्लॉक कर देंगे, जो भी सप्लाई है चाइना की वो रोक सकते हैं। तो चाइना एक दूसरा ऑल्टरनेट रूट तैयार कर रहा है। तो सीपैक के जरिए ये लोग सोच रहे थे कि तुम यहां से ब्लॉक करोगे, हम ऊपर से सामान ले लेंगे। और ये देखते हैं कि भारत पूरे रूप से इस क्षेत्र को अपना हिस्सा मानता है और इनको यह भी डर है कि भारत एक अटैक कर सकता है, क्योंकि भारत पीओके को और अक्साई चीन को लेकर बहुत ज्यादा प्रतिबद्ध रहता है और हम हर मैप में भी इसको आज तक अपना हिस्सा मानते हैं। कई बार कंट्रोवर्सी भी हो जाती है क्योंकि ऑनलाइन जो मैप्स मिलते हैं ज्यादातर वो हमारे अक्साई चीन और पीओके को नहीं दिखाते, तो इसमें कई क्रिएटर्स को गालियां भी पड़ती हैं इसको लेकर। लेकिन असल बात आप जानो तो आज भी हमारा बहुत सारा हिस्सा हमारे पास नहीं है और कई लोगों को यह भी पता नहीं है कि ये जो हिस्सा है ये चीन या पाकिस्तान ने कब्जाया हुआ है। तो चाइना के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है हमसे जो इन्होंने जमीन छीनी थी, ये यहां से ये अपनी एक पाइपलाइन बना रहे हैं और यहां से और यहां से ट्रेड की भी प्लानिंग कर रहे हैं ये। और दूसरा, इनकी एक कनेक्टिविटी भी बन जाती है बाकी के देशों से। अगर भारत यहां पर हमला करता है, इन पर अटैक कर देता है यहां से, तो इनका सारा का सारा प्लान धरा ही रह जाएगा। इसीलिए ये लोग प्लान कर रहे हैं कि खुद ही एक हमला लॉन्च कर दे, इसी डर की वजह से। और इस रिपोर्ट में बताया गया है कि ये कोई छोटा मोटा हमला प्लान नहीं कर रहे, क्योंकि ये ऑलरेडी यूक्रेन युद्ध में देख चुके हैं कि रशिया ने कैसे गलती करी छोटा हमला करके। इनको हमले की शुरुआत ही एक बड़े हमले से करनी है। अब यहां पर मैं ये नहीं कह रहा हूं कि युद्ध पक्का हो ही जाएगा या फिर डन है ये युद्ध, लेकिन जो ये रिपोर्ट कह रही है ये ऐसा ही कह रही है। और ये रिपोर्ट किसी बच्चे ने तो बनाई है नहीं, ये दुनिया भर के बुद्धिजीवी जो होते हैं वो आंकड़ों के हिसाब से बनाते हैं और एक गहरी स्टडी करने के बाद ये रिपोर्ट तैयार करते हैं। और ये बात शायद भारत सरकार को भी पता है, इसीलिए शायद जो कोर कमांड्स नई बनाई जा रही है और इतना सारा हथियार खरीदा जा रहा है, उसका पॉसिबल रीजन ये भी हो सकता है। नाउ मैं कभी भी नहीं चाहूंगा कि एक बड़ा युद्ध हो यहां पर। हालांकि मैं ये जरूर चाहूंगा कि हमारा जो अक्साई चीन वाला हिस्सा है उसको हम वापस लें। हाँ, अपने आप में ये दोनों काफी उल्टी बातें हैं, कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट हो गया ये, क्योंकि अगर अक्साई चीन को मैं लेने की बात कर रहा हूं तो युद्ध होना तो निश्चित है, लेकिन सिर्फ एक ही रास्ता है कि हम ज्यादा से ज्यादा अपनी इकोनॉमी को मजबूत करें और आत्मनिर्भर बने, तब जाकर हम चाइना को यहां पर हरा सकते हैं और उस केस में हम बड़े युद्ध को भी रोक सकते हैं। बिना बड़ा युद्ध किए हम इस रीजन को वापस ले सकते हैं।
ओनली जब हमारी इकोनॉमी मजबूत होगी और हर तरह से हम आत्मनिर्भर होंगे तो। बाकी आप बताइए आपका क्या कहना है, ये जो रिपोर्ट है, ये जो आर्टिकल है, इस पर आप क्या कहते हो? क्या आप मानते हो कि 2025 से 30 के बीच में ये युद्ध हो जाए, या फिर आप कहते हो कि नहीं भाई कोई युद्ध उद्ध नहीं होने वाला, सब फोकट की बातें हैं ये? क्या सोचते हो आप comment सेक्शन में बताओ, और ऐसी ही लेटेस्ट खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो। जय हिंद, वंदे मातरम।